कॉरपोरेट कल्चर के साथ जुड़े हुए महानुभाव कई बार फ्रस्ट्रेशन में एक शब्द का इस्तेमाल किया करते हैं कि वर्क लाइफ मैनेज नहीं हो पा रही है। यहाँ इस शब्द के कई मायने निकलते हैं। जो कामकाज है और जो जीवन है, उन दोनों के साथ में तारतम्य स्थापित नहीं हो पा रहा है। एक अर्थ यह भी निकलता है कि कामकाजी जीवन और साथ ही साथ में जीवन, ये दोनों ही मैनेज नहीं हो पा रहे हैं। यहां अंतर ये आ जाता है कि हम जीवन के बराबर कामकाजी जीवन को रखकर अब चलने की गलती कर रहे हैं। जब तक हम कामकाज को जीवन का हिस्सा मान रहे हैं, तब तक हम स्वयं को किसी भी तरीके की फ्रस्ट्रेशन की तरफ नहीं लेकर जा रहे हैं। और जब हम कामकाजी जीवन को एक अलग हिस्सा मान लेते हैं, बात कहने में गहरी और एक माइन्यूट ऑब्जर्वेशन के साथ है, परंतु जीवन के साथ आसपास से गुजरती हुई एक स्थिति है। कई बार लोग इस शब्द को अपने साथ में जोड़ते हैं, ये जॉब चली गई तो क्या होगा, और उस क्या होगा के साथ में इतनी घनघोर निराशा होती है कि ऐसा लगता है कि ये नौकरी जीवन से बड़ी बन चुकी है। क्या कोई भी स्थिति जीवन से बड़ी हो सकती है? ले ऑफ जैसी प्रक्रिया सामने आ रही है, ट्रांसफर की कोई अप्रोच सामने आ रही है, पोजीशन चेंज हो रही है, जिस ओहदे के साथ में चल रहे थे उस ओहदे को घटाकर कोई और नई जिम्मेदारी दी जा रही है, जिसको हम ह्यूमिलिएशन के रूप में देख रहे हैं, तो वहां से व्यक्ति स्वयं के लिए एक बहुत बड़ी गलती करने की शुरुआत कर बैठता है। कोई भी कार्य या कोई भी स्थिति जीवन से बड़ी हो ही नहीं सकती। और जब भी हम इस गलती की ओर जाते हैं, स्वयं को निराशाओं के एक अलग अंधकार की तरफ लेकर जाने वाले होते हैं। जब व्यक्ति थक हार कर कई बार ऐसी स्थितियों के साथ में घर पहुंचता है और घर परिवार के सामने निराशा के साथ में इस बात को रखता है, तो वहां से भी जो इंपैक्ट निकल कर आते हैं वो पूरे ही घर को निराशा के साथ में जोड़ने वाले हो जाते हैं, जिसका असर बच्चों पर, जिसका असर एक्सटेंडेड फैमिली पर पूर्णतया होता है। वो संबल देने का प्रयास करते हैं, परंतु व्यक्ति की निराशाएं उस स्तर के ऊपर हावी होकर घर परिवार में समाहित हो चुकी होती है कि उनके द्वारा दिया गया संबल भी महसूस नहीं हो पाता, क्योंकि उनके शब्दों में वो ऊर्जा का आधार होता ही नहीं है। और वहां से ये शब्द निरंतर प्रक्रियाओं के साथ में जुड़ता चला जाता है कि अब क्या होगा। दशाओं के माध्यम से कई बार जीवन के भीतर संघर्ष निकल कर आते हैं। स्मृतियों में रहे कि जीवन के भीतर संघर्ष निकल कर आते हैं, जीवन के साथ संघर्ष नहीं निकल कर आते। और जब व्यक्ति किसी भी स्थिति को एक तरह से माइक्रो अप्रोच में देखने का कार्य करता है, तो वहां पर वो एक सॉल्यूशन के बेस की ओर होता है। और जब भी व्यक्ति एक छोटे से छोटे कण को आंख के बिल्कुल पास में लाकर देखेगा तो वो बड़ा ही नजर आएगा। कई बार हम भी अपनी परेशानियों को ऐसे ही मैग्नीफायर के साथ में देखने का कार्य करते चले जाते हैं। इस एक बात पर बारंबार गौर करने की आवश्यकता है कि जो यहाँ हमारा कामकाजी स्तर है वो जीवन का एक हिस्सा है। हम नवीनता के साथ में नए से नए प्रयास करते चले जा रहे हैं, हम जीवन में हुनर को विकसित करने का आधार प्राप्त करते चले जा रहे हैं। समय जब कंफर्टेबल अप्रोच किसी भी जॉब के साथ में दे रहा हो तो व्यक्ति उसको लेजर टाइम के रूप में लेता है, बहुत इत्मीनान के साथ में चलने का कार्य करता है। परंतु वही कहे कि यहाँ हम कुछ नया डेवलप करने की ओर जा सकते हैं जो संघर्ष भरे समय के साथ में कार्य की प्रवृत्तियों को एक नया आधार भी देने वाला होगा और वहीं से एक नया उजाला व्यक्ति के सम्मुख होता है। जब भी हम बारह भावों की चर्चा करते हैं तो उत्तरोत्तर बलि केंद्र, चतुर्थ केंद्र, दशम भाव का आधार स्पष्ट तौर के ऊपर इसी बात को इंगित करता है कि यहां से आजीविका, इच्छा शक्ति, पिता के साथ कामकाज की स्थितियां, पिता के कर्म का आधार, स्वयं की दृढ़ता का प्रतिबिंब, स्वयं के जीवन को एक तरह से प्रबंधित करके कैसे चलना है, उसके साथ ही साथ में कार्य सिद्धि, वर्किंग एक्सपर्टीज क्या है, ये भी टेंथ हाउस के साथ में देखा जाता है। इसी वजह से हम जब भी किसी एक स्थिति को पूर्णतया सिरमौर बनाकर चलते हैं तो स्वयं के जीवन के भीतर बड़ी दुविधाओं का आधार अंकित करने वाले हो जाते हैं। करबद्ध निवेदन है कि जब भी हम किसी भी कार्य के साथ में जुड़े हुए हों, उसको जीवन के भीतर एक अवस्था के रूप में देखा जाए, उसको जीवन के समकक्ष लेकर चलने का एक तरह से कोई भी प्रयास नहीं किया जाए। जब व्यक्ति इस बात को याद रखता है तो वो उलझता बिल्कुल भी नहीं है और प्रत्येक बात घर आकर निराशा का वो आधार बनाने वाला नहीं होता। यानी कि जो भी बात हुई है वो जब भी घर तक पहुंचेगी, उस वाइब्रेशन के साथ में जो एक सकारात्मक रुख चल रहा था वो भी बदलने लगता है। घर परिवार बहुत सुकून के साथ में है, जैसे ही कोई व्यक्ति आया और वो अभी निराशा के दौर के साथ में चल रहा है, पूरी रंगत क्यों परिवर्तित हो जाती है, ये एक बार सोचने की आवश्यकता रहती है। और जैसे जैसे व्यक्ति इस बात पर गौर करता है, स्वयं को समाधान की प्रक्रियाओं के साथ में लेकर चलने का पहला प्रयास करता है। इसी वजह से जो भी अवस्था आए, जो भी संघर्ष आए, वो जीवन के भीतर आए हैं, जीवन के समकक्ष नहीं। हम इन सारी चर्चाओं के बाद आपके सम्मुख 12 मई 2022 का dainik rashifal लेकर हाजिर हुए हैं। वैशाख मास शुक्ल पक्ष चल रहा है, तो वहीं चंद्रमा कन्या राशि स्थान में गुरुवार रहेगा। इसी के साथ में उत्तरा फाल्गुनी नक्षत्रीय परिधि आधार यहाँ सूर्योदय कालिक समय अंतराल के साथ में रहने वाला होगा। और हम शुरुआत करते हैं मेष राशि के साथ में।
नौकरी पेशा जीवन में मानसिक तनाव आ सकते हैं, उससे संभलें। व्यापारिक जीवन में फाइनेंशियल बर्डन बढ़ाने से बचें। यहाँ किसी भी तरीके के ऋण देने और लेने में आपको थोड़ा सा समय लगाना चाहिए। शत्रुओं की सोच आप पर हावी हो सकती है, उससे आप संभलने का प्रयास करते चले जाइएगा। खान पान पर नियंत्रण रखें। एक्सपोर्ट संबंधी कामकाज में यहाँ बेहतरी निकल कर आ सकती है। तो वहीं गृहस्थ पक्ष के साथ में छोटी छोटी बातें बड़ी उलझनों को जन्म देने वाली हो सकती है, उससे संभलिएगा। सुबह सुबह कुछ ऐसे कार्य सामने आ सकते हैं जिनकी प्रायोरिटी डिसाइड नहीं थी, वहाँ पर भी हमको कुछ हद तक गौर करने की ज़रूरत रहेगी कि कौन से कार्य के साथ में चलना है और कहाँ थोड़ा सा गैप देना है। वृषभ राशि, शेयर मार्केट संबंधी कामकाज में आज का दिन अच्छा है। आप निवेश की प्रक्रियाओं को बढ़ा सकते हैं। जो खुद को मैनेज करके चलना होता है वहाँ पर भी इम्पैक्ट में एक पॉजिटिविटी रहने वाली होगी। क्षमताएं पूरे तरीके से आपको सहयोग देती चली जा रही है। आत्मविश्वास में वृद्धि बनी रहेगी। किसी भी इंटरव्यू की तरफ आप जा रहे हैं, कोई भी डिसाइसिव मीटिंग की तरफ जा रहे हैं, आज वन टू वन कम्युनिकेशन किसी ओहदे वाले व्यक्ति विशेष के साथ में होना है। आपके जो चेहरे की रंगत है, हाव भाव है, जो एक तरह से पूर्णतया आप खुद को अपनी पर्सनैलिटी के साथ में कैरी कर रहे हैं, उसका पॉजिटिव इंपैक्ट भी आपके साथ में बना रहने वाला होगा। और वहीं एकांत में चिंतन मन को एक अलग स्थिरता देता चला जाएगा। मिथुन राशि, प्रथमतया आजीविका का कोई भी नया माध्यम यदि आप विकसित करके चलना चाहते हैं तो वहां पर भी स्थितियां एक अलग सिरे के साथ में बनी रहने वाली होगी, यानी कि स्ट्रेटेजिक अप्रोच के साथ में आगे बढ़ा जा सकता है। एग्जीक्यूशन को रोक कर चला जाए। जो भी हार्ट को रिलेट करते हुए प्रॉब्लम्स होती है उनसे संभलें। यात्राएं आज टाली जाती हैं तो ज़्यादा बेहतर है। इसी के साथ में आपकी इच्छा शक्ति आपके साथ पूर्ण कालिक तौर के ऊपर बनी रहने वाली होगी। ये निवेदन करना चाहते हैं आपसे कि यहाँ पर ऐसे कार्यों के साथ जुड़ने से बचें जिनकी प्रायोरिटी आपके साथ में बिल्कुल भी नहीं है। कहाँ पर समय ज़ाया हो सकता है, उससे कैसे संभलना है, इस एक बात पर आप गौर कीजिएगा। तो वहीं व्यापारिक जीवन में फैसिनेशंस निकल कर आ सकती हैं, उनसे संभलें। और कोई भी निर्णय व्यक्ति विशेष के द्वारा आपके ऊपर हावी किया जा रहा है, वहां से भी दूरी बनाकर आप रखिएगा। कर्क राशि, जॉब के प्रोस्पेक्ट्स के साथ में पॉजिटिविटी रहेगी। भाग्य का सहयोग यहां पर बना हुआ है। बड़े निर्णय की प्रक्रियाएं आसानी से आगे बढ़ाई जा सकती हैं। यहाँ रचनात्मक क्षेत्र विशेष के साथ में बेटरमेंट के प्रोस्पेक्ट्स आपके लिए रहेंगे। हायर एजुकेशन को रिलेट करता हुआ कोई भी डिसीजन आप यदि आगे बढ़ाना चाहते हैं, उस लिहाजा भी इस समय को एक सपोर्टिव बेस के रूप में देखा जाएगा। ये निवेदन आपसे हम करना चाह रहे हैं कि इस समय अंतराल में भावुकता में कोई भी निर्णय लेने से आप बचते चले जाइएगा। सर्वांगीण लाभ के सिरों में निरंतर यहाँ वृद्धि रहने वाली होगी, तो वहीं पर यात्राओं से संबंधित कामकाज भी बेटर प्रोस्पेक्ट्स देता चला जा रहा है। ये समय अंतराल ऊर्जावान आधार के साथ आपके लिए चलता चला जाएगा। सिंह राशि, प्रथमतया नौकरी पेशा जीवन में जो आपके पॉजिटिव एस्पेक्ट्स हैं, चीजों को देखने के, स्थितियों को भांपने के, वो लोगों को प्रभावित करने वाले होंगे। ये दिन एक स्ट्रक्चर्ड रूटीन के साथ में शुरू हो रहा है, उसका बेनिफिट आपको कंटिन्यूअस बेसिस के ऊपर मिलता चला जाएगा। वाणी पूरे अधिकार के साथ में है। माता पिता की आशीष से ही आज के कार्य की आप शुरुआत कीजिएगा, जिससे कि आत्मिक संबल लगातार बना रहे। पारिवारिक जनों के साथ में जो भी समय बीतेगा वो आपके लिए सहृदयता को, एक तरह से कंपेटिबिलिटी के एक अलग लेवल को जन्म देने वाला रहेगा। हिडन प्रॉब्लम्स जो लंबे समय से जीवन से दूर थी या उनको आप इग्नोर कर रहे थे, वो औचक तौर पर सामने आ सकती है। उनसे भी संभलने की प्रक्रियाओं के साथ में आप निरंतर रहने वाले रहें। गले से संबंधित जो भी रोग होते हैं उनसे आप सावधानी बनाकर रखें। कन्या राशि, आत्मविश्वास में आज कन्या राशि के जातकों के लिए वृद्धि रहेगी। जो कार्य लंबे समय से आपके लिए अटके हुए थे वहां पर तेजी आने की संभावना है। गृहस्थ पक्ष के साथ में आपका जुड़ाव अलग तरीके से निकल कर आएगा। उनकी ओर से जो भी सकारात्मक शब्द मिलते हैं निराशाओं को हटाने वाले होंगे। आप यहाँ पर डिसिप्लिन के साथ में खुद को कंटिन्यूअस बेस पर आगे बढ़ाने वाले होंगे। जो एक स्पिरिचुअल प्रोग्रेस है वो आपके साथ में बनी हुई है। एजुकेशन की लाइफ के साथ में जो भी महानुभाव जुड़े हुए हैं उनके लिए भी यहाँ पर रिफ्लेक्शंस में पॉजिटिविटी रहेगी। किसी भी रिलेशन के साथ में आप चल रहे हैं, उस रिश्ते को कितना समय देकर आगे बढ़ना है, इस एक प्रक्रिया के साथ में निरंतर आप गतिमान रहने का प्रयास जरूर करते चले जाइएगा। और वहीं बुध प्रधान राशि के जातकों के लिए फ्लेक्सिबिलिटी की अप्रोच कंटिन्यूअस बेसिस के ऊपर बनी रहने वाली होगी, इसमें कोई भी डाउटफुल अप्रोच सामने नहीं है। तुला राशि, प्रथमतया खर्चों पर नियंत्रण रखने का प्रयास कीजिएगा। बेसलेस फियर यहां मन को परेशान और खिन्न करने वाले हो सकते हैं।
उससे भी आप संभलें। कला संबंधी क्षेत्र विशेष के साथ में प्रोग्रेसिव अप्रोच बनी हुई है। नौकरी पेशा जीवन में बड़े निर्णय की प्रक्रियाओं से दूरी बनाकर रखिएगा, परंतु कोई भी निर्णय आप पर हावी किया जा रहा है वहां पर भी छोटे से गैप की रिक्वायरमेंट रहेगी। आज ना शब्द के साथ में कई बार चलना पड़ सकता है, वहां आनाकानी के साथ में और रेल्यूक्टेंट अप्रोच के साथ चलने से बचें। जहां ना की आवश्यकता है वहां स्पष्ट नहीं के साथ आप चलते चले जाएं। विदेश संबंधी कार्यों में प्रोग्रेस रहेगी। व्यापारिक जीवन के साथ में किसी भी व्यक्ति विशेष को जोड़ने की जो प्रक्रियाएं होती है, आज उसमें कोई भी इग्नोरेंस को आप दर्शाने वाले नहीं हो कि कई बार हम कह देते हैं कि आप आ जाइए, जुड़ जाते हैं। ऐसी प्रक्रियाओं से आप दूरी बनाकर जरूर रखें। भूमि संबंधित कामकाज में निर्णय की प्रक्रियाओं में रुक कर चलना आवश्यक रहेगा। वृश्चिक राशि, प्रथमतया नौकरी पेशा जीवन में यहाँ आपके लिए एक तरह से मानसिक स्तर पर दृढ़ता बनी रहने वाली होगी। यही वो समय अंतराल है जो यात्राओं से संबंधित कामकाज में आपको बेहतरी देता चला जा रहा है और रक्त संबंधी विकारों से यहाँ जो सावधान रहकर आपको आगे बढ़ना होता है, उस एक प्रक्रिया पर आप गौर कीजिएगा। यही वो समय है जो आकस्मिक धन लाभ की प्रक्रियाओं को सामने रखने वाला हो सकता है। छोटी छोटी यात्राओं से संबंधित कामकाज में बेटरमेंट के प्रोस्पेक्ट्स आपके साथ में रहने वाले होंगे। यहाँ जो घर परिवार के साथ में संबंधों में कोई भी दुराव की प्रक्रियाएं आ रखी थी, जो मन को बारंबार कुंठित कर रही थी, परेशान कर रही थी, उससे भी बाहर निकलने के रास्ते आपके लिए बने रहेंगे। थोड़ा सा झुककर आगे बढ़कर संबंधों को संभालने की प्रक्रियाओं में आप स्वयं को गतिमान करते चले जाइएगा। ये स्पष्टता अपने साथ आप जरूर रखें। तो वहीं धनु राशि, फ्लेक्सिबिलिटी की अप्रोच को पूर्णतया अपनाकर आप चलने का प्रयास करते चले जाइएगा। यही वो समय अंतराल है जहां आपकी इच्छा शक्ति निरंतर तौर पर गतिमान होती चली जाएगी। ये निवेदन करने की आवश्यकता है कि जितनी आपके पराक्रम में वृद्धि है उतनी ही आप बेहतरी स्वयं के साथ में स्थापित करते चले जा रहे हैं। भाग्य का सहयोग यहाँ आपके साथ में गतिमान रहने वाला होगा। आसपास जिन लोगों के साथ में आप रह रहे हैं वो कोई हुनर विकसित करने की ओर जा रहे हैं, वहां पर भी आप इंटरेस्ट डेवलप करके जरूर रखने वाले रहें। इस एक मूल मंत्र को अपने साथ आप बनाकर रखिएगा। तो वहीं धनुराशि के जातक इस बात पर भी गौर करें कि जो माता के स्वास्थ्य को लेकर चिंताएं बनी हुई थी वो हल्के फुल्के तौर पर हावी हो सकती है। निवेश की प्रक्रियाओं में गतिमान रहना यहाँ आपके लिए बेहतर रहेगा। जो भी जातक मेडिकल फील्ड के साथ में है, भागदौड़ है, परंतु संतुष्टि के भाव भी निरंतर निहितार्थ रहने वाले रहेंगे।
मकर राशि, भाग्य का सहयोग पूर्णतया यहाँ आपके लिए बना हुआ है। साथ ही साथ में आप इस बात पर गौर कीजिएगा कि यहाँ आत्मिक स्तर के ऊपर जो चिंतन की प्रवृत्तियां होती है वो यहाँ आपको सकारात्मक करती चली जाएगी। ये समय आध्यात्मिक चिंतन के साथ ही साथ स्वयं से जुड़ने का है। भीतर कोई भी दुराव था उसको कैसे दूर लेना है या उससे कैसे दूर होना है, इस एक बात पर आप गौर कीजिएगा। वाणी संबंधित कामकाज में अधिकार सम्यक आधार के साथ में आप निरंतर गतिमान हैं। और वहीं ये निवेदन आपसे हम करना चाहेंगे कि कंस्ट्रक्शन संबंधी कामकाज में किसी भी मेजर डिसीजन के बेस को आप आगे बढ़ाकर बढ़ना चाहते हैं तो वहां पर भी ये समय अंतराल आपके लिए सहयोग की गतिविधियों को निर्मित करता चला जाएगा। शनिदेव प्रधान राशि के जातकों को चाहिए कि खर्चों पर नियंत्रण रख कर चलने का प्रयास आप करते चले जाइएगा। और वहीं इस समय अंतराल में आजीविका का कोई भी नया माध्यम आप विकसित करना चाहते हैं उस प्रक्रिया के साथ में भी जुड़ा जा सकता है। शनिदेव की मूल त्रिकोण कुंभ राशि के जातकों के लिए रिसर्च संबंधी कामकाज में बेहतरी रहने वाली होगी। वाणी पर नियंत्रण रखकर चलें। नौकरी पेशा जीवन में हतोत्साहित करने वाली स्थितियां, लोगों के द्वारा जो डीमोटिवेशन सामने आता है उससे संभलने की जरूरत रहेगी। खर्चों पर नियंत्रण रखने की आवश्यकताएं पूर्णतया है। यही वो समय अंतराल है जो मानसिक स्तर के ऊपर आकस्मिक तनाव देने वाला हो सकता है, उसे संभलने की कोशिश आप करते चले जाइएगा। तो वहीं ये वो समय अंतराल जहां क्षमताएं पूर्णतया आपके साथ में जुड़ाव नहीं रख रही है, गफलतें सामने निकल कर आ सकती है। व्यापारिक जीवन के अंदर अति विश्वास किसी व्यक्ति विशेष पर करके चल रहे हैं तब भी उसको री एग्जामिन करने की रिक्वायरमेंट रहेगी और इंस्टेंट अप्रोच में उस एक पोजीशन के साथ में आप स्वयं को जोड़ें। जो अकाउंट्स आदि प्रॉपर बेसिस के ऊपर पुनः चेक करने होते हैं उस एक आधार को अपने साथ आप लेकर चलते चले जाइएगा। मीन राशि, व्यापारिक जीवन के साथ में ये समय विशेष आपको बेटरमेंट के प्रोस्पेक्ट देता चला जाएगा। ये वो अंतराल है जहां आत्मविश्वास में आपके लिए वृद्धि रहेगी। खर्चों पर नियंत्रण रखने का प्रयास कीजिएगा। सर्वांगीण लाभ के सिरों में निरंतर तौर के ऊपर वृद्धि के साथ ही साथ में ये समय आपको पूर्णतया एक अलग ऊर्जावान आधार देने वाला रहेगा। यहाँ पर कुछ नया सीखने की प्रक्रियाओं में बहुत गहराई से आपका जुड़ना हो सकता है। मानसिक स्तर के ऊपर जो तनाव बने हुए थे उनमें जब कमी आती है तो व्यक्ति संतुष्टि के भाव को देखता है, कुछ नया करने की ओर जा पाता है। वो ताकत, वो ऊर्जा, वो लक्ष्य संधान का आधार निरंतर तौर पर आपके साथ में यहाँ पर गतिमान होता चला जा रहा है। कोई भी डाउटफुल अप्रोच दूर दूर तक भी यहाँ मौजूद नहीं है। फ्लेक्सिबिलिटी के अप्रोच को बहुत अच्छे से अपनाकर आप चलने का प्रयास करते चले जाइएगा। तो ये था 12 मई 2022 का dainik rashifal. हम ऐसी ही चर्चाओं के साथ निरंतर हाजिर होते रहेंगे। धन्यवाद और कोटिशः आभार।